हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपिका एंड welcome to Kanooni Soch. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स के ऊपर। दोस्तों जहां कहीं पर भी मैट्रिमोनियल विवाद चलते हैं तो हम जानते हैं कि गलती हमेशा एक तरफा नहीं होती। कभी-कभी ऐसा होता है कि भाई पति की गलती हो गई, कभी-कभी ऐसा होता है कि पत्नी की तरफ से भी गलती होती है, पत्नी के घर वालों की तरफ से भी होती है गलती। कई बार होता है वो एक्स्ट्रा इंटरफेयर करने लगते हैं अपनी बेटी के घर में, तब प्रॉब्लम्स वहाँ से क्रिएट होनी शुरू होती हैं। कई बार केसेस में होता है कि पति की तरफ से भी टॉर्चर किया जाता है, तो दोनों ही चीज़ें होती हैं। तो यहाँ दोस्तों मैं कहना चाहूँगी कि अगर पति की तरफ से गलती है, हस्बैंड की तरफ से गलती है, वो टॉर्चर करते हैं अपनी वाइफ को, तो यहाँ पर वाइफ के पास ऑप्शंस हैं four ninety eight A, D V etcetera. लेकिन अगर पत्नी और उसके घर वालों की तरफ से गलत होता है, वो ज़्यादा इंटरफेयर करते हैं, वो मान लीजिए धमकी देते हैं हस्बैंड को, आ, कई बार होता है कि मारपीट भी करते हैं और ये कहते हैं कि भाई हमें इतने लाख रुपए दो तब हम तुम्हारा पीछा छोड़ेंगे, या फिर कहते हैं कि अगर तुमने हमारी डिमांड्स पूरी नहीं करी तो हम तुम्हें झूठे केसेस में फंसा देंगे। पत्नी कई बार ये भी धमकी देती है कि मैं खुद को नुकसान पहुंचा लूँगी, नहीं तो मेरी डिमांड्स फुलफिल करो, ऐसा करो वैसा करो। तो ये सारी चीज़ें भी कई बार पत्नी और उसके घर वालों की तरफ से होती हैं। अब यहाँ पर हस्बैंड के पास क्या ऑप्शन होते हैं कि वो क्या-क्या केसेस फाइल कर सकते हैं पत्नी और उनके घर वालों के अगेंस्ट, ये चीज़ हम बात करेंगे। और हस्बैंड के लिए कौन सा सही समय होता है कि वो ये केसेस पत्नी और उसके घर वालों के अगेंस्ट फाइल करे। देखिए दोस्तों, जो टाइम होता है वो मैटर करता है, क्योंकि अगर आपने सही समय पर सही स्टेप नहीं लिया तो फिर वो फिर आपका, अगर आप बाद में वो स्टेप लेते हो तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता, उसके कोई मायने नहीं होते, बहुत सारी चीज़ें टाइम बार्ड हो जाती हैं। मतलब आप कोर्ट में ये साबित ही नहीं कर पाएंगे कि भाई हाँ एक्चुअल में ऐसा हुआ है, मेरे साथ ये गलत हुआ है और ये नहीं हुआ है, आप चीज़ें कोर्ट में प्रूव नहीं कर पाएंगे। तो सही समय पर सही कदम लेना बहुत ज़रूरी होता है। तो आज इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे। दोस्तों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो जल्दी से आप, अगर आप चैनल पे नए हैं और आपने Subscribe नहीं किया है तो Kindly Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पे ज़रूर क्लिक कर लें, क्योंकि हम डेली आपके लिए ऐसी इंपॉर्टेंट लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहते हैं। तो दोस्तों बिना देर करे शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों हम ये समझ लेते हैं, अगर जैसे पत्नी एक्सटॉर्शन कर रही है, पत्नी और उसके घर वाले, पत्नी कह रही है मैं खुद को नुकसान पहुंचा लूँगी, मुझे आप इतने लाख रुपए दो, और हैवी डिमांड्स कर रहे हैं, मारपीट भी कई बार होती है। तो मारपीट के केस में सबसे पहले दोस्तों आपको मेडिकल कराना चाहिए, क्योंकि अगर आपके पास मेडिकल नहीं होगा तो आपके पास कोई प्रूफ नहीं होगा उस घटना का। दूसरी चीज़, आपको एफआईआर करनी चाहिए, जो भी आपके साथ गलत हुआ है उसकी आप तुरंत एफआईआर करें, एटलीस्ट आपके पास प्रूफ में रहेगा, रिटर्न प्रूफ में। अब बात करते हैं कि हस्बैंड ये केसेस कब फाइल कर सकते हैं। कई बार ये होता है कि जैसे मान लीजिए जो वाइफ होती है वो सास पर और अगर अनमैरिड सिस्टर है उस पर क्रुएल्टी करती है, उस पर डीवी करती है, तो सास और अनमैरिड सिस्टर के नाम से भी आप पत्नी पर केस कर सकते हैं। लेकिन जो अनमैरिड सिस्टर है वो सेम घर में रहती हो तभी आप ये केस कर सकते हैं। अब दोस्तों बहुत सारी ऑप्शंस आते हैं कि या तो हस्बैंड शुरू में ही केस फाइल करे, या फिर विमेन सेल में जब उनकी काउंसलिंग चल रही है उसके दौरान केस फाइल करे, या फिर वो एफआईआर होने के बाद दर्ज कराएं अपने केसेस, या फिर एफआईआर मेंटेनेंस डीवी ये केसेस होने के बाद केस फाइल करें, या फिर जो भी केसेस चल रहे हैं उन सब के होने के कुछ दिनों बाद हस्बैंड ये केसेस फाइल करे। तो इनमें से कौन सा सही समय होता है, कौन सी सही स्टेज होती है जब हस्बैंड को अपना केस फाइल करना चाहिए? तो इसका जवाब है दोस्तों, जब पत्नी अपनी तरफ से एफआईआर कर देती है आपके खिलाफ, हस्बैंड के खिलाफ, तब आपको पता चल जाता है कि भाई उसकी इंटेंशन क्या है, उसने कौन कौन सी धाराएं लगाई हैं, उसकी स्टेटमेंट रिटर्न में आ जाती है। अब जो जो धाराएं उन्होंने लगाई हैं, वाइफ ने लगाई हैं, वो उससे मुकर नहीं सकती हैं, उसको बदल नहीं सकती हैं। तो उस सही समय दोस्तों तब होता है कि जब उन्होंने एफआईआर कर दी है, तब उसके बाद आपके साथ जो गलत हुआ है आप उसके लिए केसेस फाइल करें। दोस्तों अगर आपने पहले एफआईआर दर्ज होने से पहले केसेस फाइल कर दिए अपने, तो इस केस में अधिकतर मामलों में क्या होता है, जैसे पत्नी को मिला नोटिस, ओहो इसने तो मेरे ऊपर ये धारा लगाई है, गुस्से में आकर, आवेश में आकर जितना उसे करना है उससे कई गुना ज़्यादा करेगी, जो कि आपके लिए नुकसानदायक होगा। तो दोस्तों सही समय ये होता है कि जब पत्नी ने पहला स्टेप ले लिया है, एफआईआर कर दी है, तो उसके बाद आप अपने केसेस की तरफ जाएं, जो आपके साथ गलत हुआ है उसके खिलाफ आप केसेस दर्ज कराएं। दोस्तों इसमें हम ज़्यादा डिले नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपने ज़्यादा डिले कर दिया तो चीज़ें टाइम बार्ड हो जाएंगी, फिर आप कोर्ट में ये प्रूव नहीं कर पाएंगे कि भाई हाँ मेरे साथ ये गलत हुआ था और इस दिन पर हुआ था, लेकिन उस चीज़ को काफ़ी दिन बीत चुके होते हैं। तो कोर्ट आप आपको ये कहेंगी कि भाई आपने इतने दिनों से क्यों नहीं केसेस दर्ज करवाए, भाई आप इतने समय से क्यों चुप बैठे थे, आपने अपनी तरफ से कोई एक्शन क्यों नहीं लिया, तो वहाँ पर आपके लिए आंसर देना मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए आप आप ज़्यादा वेट नहीं कर सकते हैं। जब एफआईआर दर्ज हो जाए आपके खिलाफ तो उसके बाद आप तुरंत ये स्टेप ले सकते हैं। दोस्तों एक बात का ध्यान आपको और रखना है, जहाँ पर भी आपके मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स चल रहे हैं तो आप अपने पास एविडेंसेस कलेक्ट करें। हो सकता है आपके घर में कैमराज हों और उसकी रिकॉर्डिंग्स हों, कई बार होता है कि ज़्यादा टाइम हो जाता है रिकॉर्डिंग्स हट जाती हैं, तो अगर आपके पास कुछ ऐसी चीज़ें हैं तो अपने पास उसे सेव करके रख लें। कई बार होता है कि व्हाट्सएप चैट में कुछ होता है, मोबाइल रिकॉर्डिंग वगैरह वगैरह, कुछ कुछ भी ऐसी चीज़ें जो आपके केस में काम आ सकती हैं वो आप अपने पास सुरक्षित रखें। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, हेल्पफुल हो, यूज़फुल हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you for watching.